Hello friends, welcome to Holistic Academy. दोस्तों, मैं आज आपके साथ शेयर करूंगा कि मैंने ये जो GETCO और GSECL का एग्जाम क्रैक किया उसमें मेरी क्या प्रिपरेशन स्ट्रेटेजी थी, मैंने किस जगह से क्वेश्चन प्रैक्टिस की, मेरे सोर्सेज क्या थे, उन सभी चीज़ों के ऊपर आज मैं बात करूंगा। ठीक है दोस्तों, तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि जो जीईबी की एग्जाम्स होती है, GSECL, GETCO या बाकी सारे डिस्कॉम्स, उनमें जो एग्जाम पैटर्न है उसमें 60% क्वेश्चन जो है वो टेक्निकल से पूछे जाते हैं। <clears throat> जो 60% क्वेश्चन आएंगे आपके वो टेक्निकल पोर्शन से आएंगे और जो 40% क्वेश्चन होंगे वो नॉन टेक्निकल से पूछे जाएंगे। ठीक है, और स्टूडेंट क्या करते हैं, मेनली वो इस टेक्निकल पोर्शन पे फोकस्ड रहते हैं और वो कंप्लीटली अवॉइड कर देते हैं नॉन टेक्निकल को। ठीक है, ये सबसे पहली मिस्टेक होती है जो स्टूडेंट करते हैं। इस चीज़ के बारे में हम डिटेल में बाद में बात करेंगे, लेकिन ये जो है ना वो स्टैंडर्ड पैटर्न है और जीबी में ये फॉलो होता है, चाहे वो GSECL exam हो, चाहे GETCO हो या और कोई भी डिस्कॉम के एग्जाम हो, ये पैटर्न को फॉलो किया जाएगा। कुछ साल पहले तक ऐसा हुआ करता था कि GETCO अपने एग्जाम में 80% टेक्निकल पूछती थी और 20% नॉन टेक्निकल आया करता था, लेकिन इस बार से ऐसा हो गया कि उन्होंने भी स्टैंडर्ड इसी को भी इसी को फॉलो करना शुरू कर दिया है। ठीक है, तो हमको भी इसी चीज़ को लेकर के चलना है कि आपको अगर जीबी में एग्जाम एग्जाम क्रैक करनी है, JE में जो बनना है आपको, तो आपको इस पैटर्न के अकॉर्डिंग प्रिपरेशन करनी होगी। ठीक है, अब अगर एग्जाम सिलेबस की बात करें तो उसके अंदर आपको तीन टाइप के एग्जाम्स है। पहली एग्जाम है GSECL, GSECL JE, दूसरी एग्जाम आएगी आपकी GETCO JE, जो थर्ड एग्जाम है उसमें मैं लिखूंगा डिस्कॉम्स JE, और डिस्कॉम्स के अंदर आपके आएगी UGVCL, MGVCL, PGVCL और आखिर में DGVCL। ठीक है, तो अब मैंने एग्जाम सिलेबस में तीन एग्जाम, तीन टाइप के एग्जाम लिखने का मकसद ये है बिकॉज तीनों के अंदर सिलेबस में डिफरेंस है। पहले अगर मैं बात करूं GSECL exam की, तो GSECL exam के अंदर आप देखोगे तो इसका जो सिलेबस है, ये इसका सिलेबस गेट के एग्जाम के टाइप का है। गेट का मतलब, मतलब इसमें आपसे कंट्रोल सिस्टम भी पूछा जाएगा, analogue electronics, digital electronics, measurement, सारी चीजें जो गेट के सिलेबस में है वो सारी चीजें पूछी जाएगी। और अभी तक GSECL ने 2018 में एग्जाम लिए, 2020 में लिए और रिसेंटली 2022 में लिए। तो इन तीनों एग्जाम में देखा गया है कि उनका जो सिलेबस उन्होंने नोटिफिकेशन में मेंशन किया प्रॉपर उसी में से क्वेश्चन पूछे गए थे। ठीक है, 2018 का क्वेश्चन पेपर काफी डिफिकल्ट था, उससे फिर बाद में बाकी जो दो एग्जाम लिए ना 2020 में हुआ और 22 में हुआ, वो काफी ईजी पेपर थे। ठीक है, तो GSECL इस इस सिलेबस को फॉलो करता है और उसमें सभी सब्जेक्ट से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इवन इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड थियरी जैसा सब्जेक्ट है ना, जो गेट में भी क्वेश्चन काफी कम आते हैं, लेकिन GSECL में उससे भी काफी अच्छे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करें GETCO की, तो GETCO का जो मैक्सिमम 80 टू 90% जो सिलेबस है वो सिर्फ Power system कवर करता है, ठीक है। तो अगर आप GETCO की प्रिपरेशन करना चाहते हो तो अगर आप आपका Power system वाले टॉपिक को स्ट्रॉन्ग कर लो, ठीक है, तो आपका काफी बड़ा पोर्शन कंप्लीट हो जाएगा। इवन GETCO के पेपर में तो ये देखा गया है कि वो इंडक्शन मशीन जैसे टॉपिक से भी क्वेश्चन नहीं पूछते, जो काफी इंपॉर्टेंट होता है electrical के, electrical एस्पिरेंट के लिए, ठीक है। तो ये, ये चीज पूछी जाएगी GETCO के अंदर। उसके बाद अगर हम डिस्कॉम की बात करें तो इसके सिलेबस में काफी ज्यादा अनसर्टेनिटी है दोस्तों, बिकॉज पास्ट ईयर्स में ऐसा देखा गया है कि उन्होंने जो आपको सिलेबस में मेंशन किया है वो तो पूछेंगे ही, लेकिन उसके उपरांत दूसरी चीजें भी पूछी जाती है। जैसे कि इसमें कहीं, इसके किसी भी सिलेबस में कंट्रोल सिस्टम नहीं लिखा, लेकिन आप देखना, आपको DGVCL के पेपर में देखना, UGVCL के पेपर में देखना, आपको काफी सारे क्वेश्चन देखे जाएंगे कंट्रोल सिस्टम के, ठीक है। सिमिलरली बाकी जो पावर इलेक्ट्रॉनिक्स है वो इनके सिलेबस में नहीं है, लेकिन फिर भी पूछा गया है। तो इनका जो सिलेबस है वो उन्होंने दे रखा है, लेकिन ऐसी जरूरी नहीं कि वो उसी को फॉलो करेंगे। जब से ऑनलाइन एग्जाम शुरू हुई है तब से इनके सिलेबस में एकदम अनसर्टेनिटी आ गई है। अगर एग्जाम ऑफलाइन लिया जाएगा तो फिर वो बेसिक चीजें पूछेंगे, लेकिन अगर एग्जाम ऑनलाइन हो रहा है तो आप मान करके चलो कि इसमें कोई फिक्स पैटर्न नहीं है, कोई भी एग्जाम में कुछ भी पूछा जा सकता है, ठीक है। और ये चीज आपने जरूर देखी होगी, आप देखना 21 में DGVCL का पेपर देखना, तकरीबन 6 सेट थे उसमें, 5 से 6 सेट होंगे और सभी क्वेश्चन काफी अच्छे लेवल के थे, ठीक है। अगर आपने गेट की प्रिपरेशन करी है तो वही लोग होंगे जो इन्होंने DGVCL का एग्जाम क्रैक किया होगा, ठीक है। सिमिलरली आप UGVCL का पेपर देखना, सिमिलरली MGVCL का पेपर देखना, सभी में आपको काफी अच्छे क्वेश्चन देखने मिले होंगे। PGVCL की अगर बात करें तो PGVCL अपनी एग्जाम ऑफलाइन लेता है और जब भी एग्जाम ऑफलाइन होती है तो वो काफी बेसिक क्वेश्चंस पूछता है, ठीक है। तो उस चीज को आप देख लीजिए, लेकिन मैं आपको यही बोलूंगा कि अगर आपको प्रिपरेशन करनी है तो आप टारगेट कीजिए GSECL के सिलेबस को, बिकॉज अगर आप GSECL के सिलेबस को फॉलो करोगे तो ये सारी चीजें कवर हो जाएगी उसमें, ठीक है। कुछ एडिशनल टॉपिक डिस्कॉम्स में आएंगे, जैसे solar energy related, wind energy related, SCADA system, तो वो काफी छोटे-छोटे टॉपिक है, वो आप काफी जल्दी कवर कर सकते हो। लेकिन एक बार आपने अगर GSECL के सिलेबस को कवर कर लिया तो आपके सारे टॉपिक्स को इंक्लूड कर लेगा, ठीक है। तो मैं आपको पर्सनली यही सलाह दूंगा कि आप GSECL के सिलेबस को ही टारगेट कीजिए।
आगे बात करें हम दोस्तों दोस्तों अब मैं बताता हूँ कि मैंने अपनी प्रिपरेशन में टेक्निकल और नॉन टेक्निकल को कैसे कवर किया। दोस्तों टेक्निकल के अंदर मैंने क्या किया, मैंने कोई कोचिंग नहीं ली थी, जिसके क्या हुआ कि मुझे एक प्रॉपर गाइडेंस नहीं मिला कि मैं जो 60% टेक्निकल है, 40% नॉन टेक्निकल है, उसको कैसे कवर करूँ। तो मैंने क्या किया, टेक्निकल कवर करने के लिए मैंने सारी रेफरेंस बुक ले ली। जैसे कि अगर मैं मशीन की बात करूँ तो पी एस भीमरा साहब की बुक ले ली, अगर मैं Power system की बात करूँ तो सी एल वाधवा साहब की बुक ले ली। तो वो सारी बुक लेकर के मैंने पढ़ना शुरू किया। और ये हुआ ये इससे कि ये बहुत टाइम टेकिंग प्रोसेस है, बिकॉज ये जो रेफरेंस बुक है वो काफ़ी बल्कि होती है, ठीक है, थाउजेंड पेजेस की बुक होती है। तो वो सारी चीज़ें अगर आप अपने आप से करने बैठोगे तो प्रॉब्लम ये आएगी कि आप उसको कवर नहीं कर पाओगे और काफ़ी ज़्यादा टाइम चला जाएगा, ठीक है। और काफ़ी चीज़ें ऐसी होगी जो एग्जाम से रिलेवेंट नहीं है, जानने के लिए इंपॉर्टेंट है पर एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट नहीं है, तो आप उसको भी पढ़ने लग जाओगे। तो ये सारी चीज़ें होती है अगर आप सेल्फ स्टडी करते हो तो। लेकिन फिर भी अगर आप अच्छे से अपनी सेल्फ स्टडी को यूज़ करोगे तो आप इसमें भी क्रैक कर सकते हो, बिकॉज मैंने किया तो आप भी कर सकते हो, ठीक है। अब अगर मैं बात करूं नॉन टेक्निकल की, तो नॉन टेक्निकल में दोस्तों होता है क्या है कि स्टूडेंट जनरली नॉन टेक्निकल को अवॉइड करते हैं, ठीक है। और यहाँ पे गलती होती है सबसे बड़ी, बिकॉज अगर आप Gujarat में जीबी की एग्जाम क्रैक करना चाहते हो तो मान लो ये बात कि नॉन टेक्निकल के बगैर आपका सिलेक्शन नहीं होगा। अगर आप टेक्निकल में, अगर आपका टेक्निकल काफ़ी स्ट्रांग है और आप 50 प्लस मार्क्स ले आते हो आउट ऑफ 60, लेकिन स्टिल अगर आपका नॉन टेक्निकल वीक है तो होगा क्या कि आप लेट्स से आउट ऑफ 40 आप 10 टू 12 मार्क्स ही ला पाए, तो उसकी वजह से होगा ये कि आपका सिलेक्शन नहीं होगा, ठीक है। वैसे ये कट ऑफ जो है वो वेरी करेंगे according to level of the paper, लेकिन फिर भी अगर मैं एक एवरेज पेपर मान करके चलूँ, जैसे इस बार GSECL का जो पेपर था अगर मैं उसको मान कर चलूँ, तो अगर आप इतना अटेम्प्ट करोगे कि आपका टेक्निकल स्ट्रांग था, आपने 50 नंबर ले लिए, नॉन टेक्निकल आपका जो वीक था जिसमें आप 10 से 12 मार्क्स ला पाए, तो ओवरऑल जो आपका स्कोर बनेगा वो क्या बनेगा, वो बनेगा sixty two, sixty, sixty two, sixty two marks, ठीक है। तो जब आप इतने मार्क्स लाओगे और अगर आपकी कैटेगरी अनरिजर्व है, इवन अगर, अगर आप रिजर्वेशन में भी हो तब भी इस मार्क्स पे आपका सिलेक्शन नहीं होना था, ठीक है। तो इस सिचुएशन में क्या होगा, अगर आप नॉन टेक्निकल पे बिल्कुल फोकस नहीं करोगे तो आप इससे ज्यादा मार्क्स नहीं ला पाओगे, ठीक है। बिकॉज अगर आपको सिलेक्शन लेना है तो नॉन टेक्निकल में आपका एटलीस्ट इस पोर्शन में 20 प्लस मार्क्स चाहिए, ठीक है, 20 प्लस मार्क्स आने चाहिए एक एवरेज पेपर में। सिमिलरली अगर टेक्निकल की बात करें तो इसमें आपके 50 प्लस होने चाहिए।
अगर आप टेक्निकल में स्ट्रांग हो तो आप ये टारगेट अचीव कर लोगे, लेकिन अगर आप नॉन टेक्निकल में वीक हो तो इसको अचीव नहीं कर पाओगे, ठीक है। तो ये काफ़ी एक प्रॉब्लम वाली बात है कि स्टूडेंट जो है ना वो नॉन टेक्निकल को अवॉइड करते हैं। तो मैं अपनी तरफ से ये सलाह दूंगा कि अगर आप दिन में छः घंटे पढ़ाई कर रहे हो तो चार घंटे आप टेक्निकल की पढ़ाई करो और दो घंटे आप नॉन टेक्निकल की पढ़ाई करो, बिकॉज वो भी काफ़ी बड़ा पोर्शन कवर करता है। फोर्टी मार्क्स जो है ना वो काफ़ी ज़्यादा मार्क्स है, ठीक है। तो मैं आपको यही सलाह दूंगा कि आप छः घंटे में से चार घंटे टेक्निकल पढ़ो और दो घंटे आप नॉन टेक्निकल पढ़ो, ठीक है। अब दोस्तों मैं बात करता हूँ कि मेरे सोर्सेज क्या थे, ठीक है, मैंने कहाँ से प्रैक्टिस की। तो मेरा जो सबसे पहला सोर्स था, आप आपके पास होगा, अब ये चीज़ आपके पास भी अवेलेबल होगी कि सबसे पहला मेरा सोर्स जो था ना वो था PYQs of GB. GB की जितनी भी एग्जाम्स हुई है, GSECL की एग्जाम हो गई, GETCO की हो गई या बाकी डिस्कॉम्स की जितनी भी एग्जाम हो गई, उनके जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है वो मैंने सभी क्वेश्चन एक बार एटलीस्ट एक बार तो सॉल्व किए थे, ठीक है। अब वो क्वेश्चन जो है ना, जब आप पहले के क्वेश्चन देखोगे 2017 के पहले के या 18 के पहले के, तो काफ़ी ईजी क्वेश्चंस पूछे जाते थे, लेकिन 2018 के बाद से लेवल काफ़ी इंक्रीज हो गया है, ठीक है। तो मैं आपसे सलाह दूंगा कि आप अगर प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस कर रहे हो तो आप 2018 के बाद के क्वेश्चन ही ज़्यादा सॉल्व करना, ठीक है, बिकॉज उसके पहले के जो क्वेश्चन है वो अब ज़्यादा यूज़ के नहीं है, ठीक है, वो अब अब आपके लेवल में नहीं पूछे जाएंगे, बिकॉज अब कहीं ना कहीं जीबी की जो एग्जाम्स होती है उनका लेवल काफ़ी ऊपर जा चुका है, ठीक है, जो आपने खुद ने नोटिस किया होगा। आप देखना DGVCL 2021 का पेपर देखना, UGVCL 2021 का पेपर देखना, आपको खुद को आइडिया आ जाएगा कि आपको कौन से प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस करने, ठीक है। दूसरा जो सोर्स था, अगर आपने प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस कंप्लीट कर लिए, उसके बाद दूसरा जो मेरा सोर्स था वो था इंजीनियरिंग सर्विस के प्रीलिम्स के PYQs, ठीक है। इंजीनियरिंग सर्विस के जो वन मार्कर क्वेश्चंस होते हैं ना, प्रीलिम्स में एक मार्क के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो अगर आप पहले प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जीबी के कंप्लीट करते हो, उसके बाद मैं आपको सलाह दूंगा कि आपको इंजीनियरिंग सर्विस के प्रीलिम्स के क्वेश्चन करने हैं, बिकॉज मैंने यही सॉल्व किए थे, ठीक है। और ये काफी अच्छे क्वेश्चन है, अगर आप इन क्वेश्चंस को एक बार सॉल्व कर लोगे तो यकीन मानो कि आपकी जो नेक्स्ट एग्जाम्स पूछी जाएगी, एग्जाम आएगी ना, उसमें इसी टाइप के क्वेश्चन आपको देखने मिलेंगे, ठीक है। तो आपको इन क्वेश्चंस को भी सॉल्व करना है। और इन दोनों के कंप्लीट होने के बाद जो तीसरा सोर्स है, जो आखिरी सोर्स है, वो ये है कि आपको गेट के आपको गेट के वन मार्कर क्वेश्चंस करने हैं, ठीक है। दो मार्क्स वाले क्वेश्चन इसलिए नहीं बोलूंगा कि वो काफी ज्यादा टाइम टेकिंग हो जाएंगे और आपके एग्जाम में एक क्वेश्चन एक मार्क का होता है। तो आप कोशिश ये कीजिए कि अगर आप ये दोनों सोर्सेज को कंप्लीट करते हो तो उसके बाद आप गेट के वन मार्कर क्वेश्चंस को भी सॉल्व करो, ठीक है, उससे क्या होगा कि आपके कंसेप्ट काफी स्ट्रांग हो जाएंगे। अगर आप इस, इस तक अचीव हो गए ना, आपने ये टारगेट अचीव कर लिया कि आपको गेट के वन मार्कर भी करके जाना है और ये तीनों आपने कंप्लीट कर लिए, तो यकीन मानो कि आप आपके एग्जाम में टेक्निकल के 60 मार्क्स में से 55 प्लस मार्क्स ले आओगे, सिर्फ इन तीनों सोर्सेज के बेस पर। ठीक है, सबसे पहला क्या, आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व करने, उसके बाद क्या करना है, आपको इंजीनियरिंग सर्विस के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व करने हैं, और थर्ड सोर्स जो गेट के वन मार्कर क्वेश्चन है आपको वो सॉल्व करने हैं। ठीक है, इन तीनों को करने के बाद मैं, मेरा ये मानना है कि आप 60 आउट ऑफ, अ, से 55 आउट ऑफ 60 मार्क्स ले आओगे। ठीक है, इस बार जो GSECL का एग्जाम था उसमें मेरे मार्क्स थे 56 आउट ऑफ 60, और मैंने क्या किया था, मैंने ये तीन सोर्सेज का यूज किया था। ठीक है, मैंने इस, मैंने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व किए, उसके बाद इंजीनियरिंग सर्विस और गेट के वन मार्कर सॉल्व कर दिए। ठीक है, होगा ये कि गेट के कुछ टू मार्कर क्वेश्चन हो गए ना, उसमें भी कभी-कभी पूछ लिए जाते हैं क्योंकि वो कंसेप्चुअली इंपॉर्टेंट होते हैं, थियोरेटिकली ज़्यादा, अ, लेंथी नहीं होते लेकिन कंसेप्चुअली अच्छे होते, तो हो सकता है वो भी पूछ लिए जाए, लेकिन उसकी जरूरत नहीं होगी। अगर आप इतना कर लेते हो तो सफिशियंट है, आप 55 प्लस मार्क्स ले आओगे। ठीक है, तो ये मेरा सोर्स था, मैं यहाँ से मैंने क्वेश्चन प्रैक्टिस की। रिवीजन, अब मैं रिवीजन कैसे करता था, देखिए दोस्तों, जब मैं थियरी पढ़ रहा था ना, उसके बाद जब भी आप थियरी पोर्शन कंप्लीट करोगे तो उसमें आपको इंपॉर्टेंट फॉर्मूलाज मिलेंगे। तो आपको ये करना है कि एक सेपरेट नोट बनाना है जिसमें आप शॉर्ट नोट तरीके यूज करोगे, बिकॉज आप जब रिवीजन करने बैठोगे तो आपके पास इतना टाइम नहीं होगा कि आप सारी चीजों को रिवाइज करो। तो इस केस में क्या कर रहा है, अगर आपने एक शॉर्ट नोट बनाई है तो आप क्या करोगे, आप एक ही दिन में वो सारे सब्जेक्ट कवर कर सकते हो। ठीक है, तो मैं पर्सनली क्या करता था कि मैं जब भी कोई सब्जेक्ट कवर कर रहा हूँ तो उसमें जो भी फॉर्मूलाज इन्वॉल्व होंगे, ठीक है, उन सभी फॉर्मूलाज को मैं लिख लेता था। ठीक, और यही चीजें मैंने फॉलो की सारे सब्जेक्ट को लेकर के। दूसरी चीज ये रही कि जब मैंने ये क्वेश्चन प्रैक्टिस की, ये सारे सोर्सेज के क्वेश्चन प्रैक्टिस कर ली, उसके बाद इसमें सारे, ऐसा तो है नहीं कि सारे क्वेश्चन आपसे बन जाएंगे, कुछ क्वेश्चन ऐसे होंगे जो काफी अच्छे लेवल करोगे, डिफिकल्ट होंगे, तो हो सकता है वो आपसे ना बने। उस केस में क्या करो, आप उनको स्टार करो और उनका सॉल्यूशन देखो कैसे उसने सॉल्व किया है। ठीक है, उसके बाद आप क्या करना, उन क्वेश्चन को जो आपने स्टार करके रखा है, जब आप रिवीजन करोगे तब आपको उन क्वेश्चंस को पहले उठाना है जो आपने स्टार करके रखे थे, जो आपसे नहीं बने थे या फिर कंसेप्चुअली काफी अच्छे होंगे। ठीक है, तो वो सारे क्वेश्चंस को आप रिवीजन में देखोगे। ठीक है, तो रिवीजन कैसे करना है, आपको शॉर्ट नोट्स बनानी है, उसके बाद क्या करना है, जो भी आपने स्टार किए थे क्वेश्चंस उनको आप रिवाइज करोगे। ठीक है, उसके बाद मेरा मानना है कि आपको, आपको कॉन्फिडेंस आ जाएगा कि आपने क्वेश्चन, इसका जो सब्जेक्ट होगा आपका, वो आपने रिवाइज कर लिया है। ओके दोस्तों, अब मैं टेस्ट सीरीज की बात करता हूँ कि मैंने टेस्ट सीरीज को कैसे यूटिलाइज किया था। दोस्तों टेस्ट सीरीज जो है ना वो देना काफी इंपॉर्टेंट है। स्टूडेंट जनरली क्या करते हैं, इस चीज को अवॉइड करते हैं, जबकि होता ही है कि टेस्ट सीरीज ना देने की वजह से वो एग्जाम के अंदर गलती कर देते हैं। ठीक है, तो मैं ये चाहता हूँ कि आप अगर अच्छा, अगर आप प्रिपेयर कर रहे हो जीबी के लिए तो आप पहले ही टेस्ट को टेस्ट को टेस्ट सीरीज को यूटिलाइज करो, जिससे होगा ये कि आपकी जो एग्जाम में गलती होने वाली है वो आप एग्जाम के पहले ही कर दो, ठीक है। तो एग्जाम में जब जाओगे तो आपको वो गलती नहीं करने का मौका ही नहीं मिलेगा, ठीक है, बिकॉज ऑलरेडी आप वो गलती कर चुके हो। तो आप मतलब उस टाइम पर जब देखोगे ना, आप एग्जाम देने बैठोगे तब आपको आइडिया आएगा कि यहाँ पर गलती हो सकती है, ठीक है। स्टूडेंट ये करते हैं कि वो वेट करते हैं कि सिलेबस कंप्लीट हो जाए पहले। दोस्तों अगर आप सब्जेक्ट सब्जेक्ट कंप्लीट कर रहे हो तो आपकी जिम्मेदारी है कि आप फौरन उसे टेस्ट करो कि आपने जो सब्जेक्ट कंप्लीट किया क्या वो up to up to the up to the level है या नहीं, ठीक है। क्या आप उसके एग्जाम के उसके उस क्वेश्चन को आप प्रैक्टिस कर पा रहे हो या नहीं, ठीक है। अब दोस्तों बात करता हूँ कि मैंने अपनी प्रिपरेशन में जो गलती की जो आपको नहीं करनी चाहिए वो क्या थी। तो सबसे पहली जो गलती मैंने की वो ये थी कि मैंने नॉन टेक्निकल पोर्शन को सफिशिएंट टाइम ही नहीं दिया। मैंने क्या किया कि मेरा टेक्निकल स्ट्रॉन्ग है तो मैं एक काम करूंगा कि टेक्निकल में ही ज़्यादा मार्क्स कवर कर लूँ, जबकि होगा ये कि जो हमारी एग्जाम पैटर्न है उसके अकॉर्डिंग टेक्निकल सिर्फ सिक्सटी मार्क्स का आएगा और जो फोर्टी मार्क्स है जो काफ़ी बड़ा पोर्शन है वो नॉन टेक्निकल से आएगा, ठीक है। तो अगर आप मेरी ऐसी गलती करोगे कि आप सिर्फ टेक्निकल को ही वेटेज दो और नॉन टेक्निकल को आप अवॉइड करो तो होगा ये कि आप एग्जाम के अंदर टेक्निकल में सिक्सटी में से फिफ्टी फाइव ले आओगे, लेकिन नॉन टेक्निकल में हो सकता है आप दस या सिर्फ बारह नंबर ही ले आओ, ठीक है। उस सिचुएशन में ये होगा कि आपका सिलेक्शन नहीं होगा बजाय इसके कि आप टेक्निकल में काफ़ी स्ट्रांग हो, ठीक है। तो इस चीज़ के लिए क्या करना है, आपको नॉन टेक्निकल पे भी सफिशिएंट टाइम देना है, ठीक है। अगर आप, जैसे मैंने बताया आपको कि आप अगर टेक्निकल छः घंटे पढ़ रहे हो या मतलब आप टोटल छः घंटे पढ़ रहे हो तो चार घंटे टेक्निकल पढ़ो और दो घंटे आप नॉन टेक्निकल भी पढ़ो, ठीक है। तो ये एक पहली गलती थी जो मैंने की। दूसरी गलती मैंने जो ये की कि मैंने क्या किया, जब मैं क्वेश्चन प्रैक्टिस करता था, ठीक है, तो उन क्वेश्चन प्रैक्टिस करने के दौरान मैं कैलकुलेटर को अपने पास ही रखता था और कोशिश करता था कि मैं आंसर जल्दी से ले आऊँ कैलकुलेट करके, ठीक है। जबकि होगा ये दोस्तों कि हमारी जो एग्जाम्स होती है ना जेबी की, उसमें कैलकुलेटर प्रोवाइड नहीं किया जाता। तो हुआ ये कि मुझे क्वेश्चंस तो पता है कैसे सॉल्व करना है, लेकिन जब बाय हैंड कैलकुलेशन की बात आई ना तो वहां पर काफ़ी ज़्यादा गलती हो गई और वो काफ़ी टाइम टेकिंग हो गया, ठीक है। बिकॉज मल्टीप्लिकेशन डिवीजन कैलकुलेटर में तो आप काफ़ी इजीली कर लोगे, लेकिन जब एग्जाम में बैठोगे ना तो आपको वो चीज़ें बाय हैंड करनी होगी, तो वो चीज़ें काफ़ी ज़्यादा टाइम ले लेगी। अगर आप घर पे बैठ के किसी क्वेश्चन को सॉल्व कर रहे हो तो हो सकता है आप एक या डेढ़ मिनट में कर लो, लेकिन वही क्वेश्चन विदाउट कैलकुलेटर आप एग्जाम में करने बैठोगे ना तो वो पाँच मिनट ले लेगा, ठीक है। तो ये चीज़ें कैसे होगी, तो इसके लिए आपको प्रैक्टिस करनी है क्वेश्चंस की विदाउट कैलकुलेटर, ठीक है। अगर कोई ऐसे बड़े क्वेश्चन है जिसमें कैलकुलेटर के बगैर होगा ही नहीं तो ठीक है आप यूज कर रहे हो, लेकिन मैक्सिमम केसेस में जो वन मार्कर क्वेश्चन होंगे ना वो कैलकुलेटर के बगैर सॉल्व हो जाएंगे, ठीक है। तो आपको कोशिश करनी है कि आप कैलकुलेटर का कम से कम यूज करो, जिससे होगा ये कि एग्जाम में अगर आपको कैलकुलेटर नहीं दिया जाएगा तो उसके बावजूद भी आप कंफर्टेबल फील करोगे, ठीक है। तो प्रैक्टिस करनी है कि कैलकुलेटर के बगैर आप न्यूमेरिकल्स को सॉल्व करो, ठीक है।
उसके बाद बात करता हूँ कि एग्जाम के दौरान क्या गलती होती है, मैंने गलती है क्या की। देखिए दोस्तों, जब मैं जैसे GSECL की अगर मैं बात करूं, जब मैं एग्जाम दे रहा था तो मैंने ये गलती की कि मैंने जल्दबाजी करी क्वेश्चन को पढ़ने में। कुछ क्वेश्चन ऐसे थे जो काफ़ी आसान थे, लेकिन मैंने जल्दबाजी करी पढ़ने में और प्रॉब्लम ये आई कि मैंने जैसे क्वेश्चन कंप्लीट किया और मैंने ऑप्शन ए और बी उसी के अंदर मैंने देख लिया कि हाँ इसका आंसर ये हो सकता है, तो मैं फौरन मैंने टिक कर दिया और मैंने देखा ही नहीं कि ऑप्शन सी और डी में क्या गिवन है। ठीक है, तो एक चीज़ आपको नोट करनी है, ये चीज़ नहीं करनी कि जब आप क्वेश्चन पढ़ो उसके बाद स्टार्टिंग में अगर आपको आंसर दिख रहा है तो आप फौरन टिक करके आगे मत बढ़ो, बिकॉज ये हो सकता है कि जो ऑप्शन सी और डी जो आपने नहीं पढ़े वो और ज़्यादा रिलेवेंट हो आंसर के। ठीक है, ऑप्शन आप ए टिक कर रहे हो लेकिन ए से ज़्यादा हो सकता है कि वो आंसर मैच ना करे और डी जो है वो ए से ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो कि इसी को टिक करना था। ठीक है, तो मैंने ये गलती की कि मैंने जल्दबाजी में ये किया कि क्वेश्चन मैंने कंप्लीट पढ़ लिया, उसके बाद मैंने देखा कि ऑप्शन ए के अंदर ही इसका आंसर है तो मैंने फ़ौरन टिक कर दिया और मैं आगे बढ़ गया। लेकिन फिर बाद में जब आंसर की आई तब मैंने देखा कि मेरे क्वेश्चन आंसर जो ऑप्शन डी था वहां तक मैं पहुंचा ही नहीं, और हो सकता है कि मैं वहां तक पहुंचता तो मैं वो आंसर ए ना कर करके डी करता। ठीक है, तो ये जो गलती है जो एग्जाम में मैंने की जल्दबाजी के चक्कर में, वो आपको नहीं करनी है। ठीक है, क्वेश्चन आप प्रॉपरली पढ़ो शांति से, उसके बाद देखो सारे ऑप्शन को, सारे ऑप्शंस को देखना जरूरी है। ठीक है, ये बार बार मैं बोलूंगा बिकॉज मैंने ये गलती की है और मैं नहीं चाहता कि आप ये गलती करो। ठीक है, उसके बाद दूसरी चीज यही कि स्टूडेंट क्या करते हैं कि क्वेश्चन पढ़ते हैं, स्टार्टिंग के एक सेंटेंस पढ़ने के बाद ही उन्हें लगता है कि ये क्वेश्चन उन्हें नहीं बनेगा। ठीक है, अब उन्हें हो सकता है उस चीज का फॉर्मूला पता हो, लेकिन स्टिल वो क्वेश्चन इस तरीके से मॉडिफाई किया जाता है कि आप पढ़ते के साथ आप क्वेश्चन को गिव अप कर देते हो। ठीक है, तो ये चीज बिल्कुल नहीं करनी। आपको क्या करना है दोस्तों, आप अगर क्वेश्चन को पढ़ रहे हो तो एक बार क्वेश्चन पढ़ो, उसके बाद आप देखो कि उस चीज में किस किस फॉर्मूला का यूज होगा उस क्वेश्चन में। हालांकि आप जानते हो कि ये क्वेश्चन मुझे नहीं समझ में आ रहा, लेकिन स्टिल मैं आपको सलाह दूंगा कि अगर आप क्वेश्चन पढ़ो और आपको अगर आइडिया आ जाए ना कि ये इस टॉपिक से फॉर्मूला है, let's say power flow equation का कोई क्वेश्चन है, तो आप क्या करो, क्वेश्चन पढ़ने के बाद पावर फ्लो इक्वेशन जो है ना आपकी, वो आप लिख ही दो। ठीक है, क्वेश्चन बनेगा नहीं बनेगा वो बात की बात है, लेकिन पहले एटलीस्ट आप फॉर्मूला उसका लिख लो, जिससे क्या होगा, आप क्या सामने जब फॉर्मूला होगा ना तो आप देख पाओगे कि इस क्वेश्चन में इस चीज़ की बातें हो रही है और ये फॉर्मूला में ये चीज़ें गिवन है। ठीक है, उससे काफ़ी बार ऐसा हुआ है कि मुझे काफ़ी बार हेल्प मिली है। कई बार ऐसे क्वेश्चन आए जिसमें जो मैंने फेस किए कि जिसमें मुझे पता ही नहीं चलता कि करना क्या था। ठीक है, लेकिन मैं क्या करता था, मैं उन फॉर्मूलाज को लिख लेता था कि ये क्वेश्चन में इन फॉर्मूलाज की बातें होगी। ठीक है, उससे ये होता था कि धीमे से मुझे आइडिया आ जाता था कि अच्छा इस चीज़ में इस चीज़ की बातें हो रही है, इसका मतलब यहाँ से मैं इस चीज़ को कन्वर्ट करके आंसर तक पहुंच सकता हूँ। तो आपको करना ये है कि जब भी ऐसा कोई क्वेश्चन आए जिसमें आपको बिल्कुल आइडिया नहीं है तो आप एटलीस्ट उसका फॉर्मूला लिख लो। ठीक है, बनेगा नहीं बनेगा वो बात की बात है, लेकिन आपको उतना तो करना ही है।
ठीक है दोस्तों, Holistic Academy ने Electrical के लिए एक फाउंडेशन बैच लॉन्च की है। तो दोस्तों मैंने देखा है कि Gujarat की अगर बात करें तो Gujarat में जीबी के एग्जाम के लिए प्रिपरेशन कराने में कोई, कोई एकेडमी है ही नहीं, ठीक है। तो Holistic Academy है जिसमें Electrical की फाउंडेशन बैच लॉन्च की है, जिसके जो कोर्स कंटेंट की मैं बात करूं, जिसके जो फीचर्स की बात करूं, तो ये कवरेज होगा यहाँ पर आपका full technical syllabus as well as non technical syllabus, ठीक है। उसके बाद क्या दिया जाएगा आपको, इसमें आपको टेस्ट सीरीज इंक्लूडेड होगी जिसमें सब्जेक्ट वाइज टेस्ट होंगे और फुल लेंथ टेस्ट होंगे, ठीक है। इसमें जो टेक्निकल सिलेबस है उसमें GSECL syllabus, GETCO, DGVCL, UGVCL, MGVCL और जीपीएससी में जो टेक्निकल सिलेबस होगा वो सभी सिलेबस को कवर किया जाएगा टेक्निकल में, ठीक है। उसके बाद डाउट सॉल्विंग सेशन होंगे, एक व्हाट्सएप ग्रुप होगा प्राइवेट, जिससे आप क्या होगा, आप एजुकेटर से आपके डाउट सॉल्व कर सकते हो। आप व्हाट्सएप पे आपके क्वेश्चन पोस्ट करोगे और एजुकेटर आपको वो डाउट सॉल्व करेंगे, ठीक है। और अगर कुछ ऐसे क्वेश्चंस होंगे जो काफी अच्छे डाउट होंगे तो वो आप लाइव डाउट सॉल्विंग सेशन में भी पूछ सकते हो, ठीक है। उसके बाद क्या होगा, उसमें क्वेश्चन प्रैक्टिस होगी, उसमें बेसिक से एडवांस लेवल के क्वेश्चन सॉल्व कराए जाएंगे और उसके साथ साथ प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी सॉल्व होंगे, ठीक है। तो दोस्तों ये छोटी सी इंफॉर्मेशन थी फाउंडेशन बैच के लिए। आई होप आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। आप बिल्कुल आप कमेंट करके इसको वीडियो में आपको जो भी पूछना हो आप उसके बारे में पूछ सकते हो और आई होप कि आपको मजा आया होगा। तो अब मैं मिलता हूँ दोस्तों आपको अगले वीडियो के साथ, जिसमें मैं बात करूंगा कि जो टेक्निकल के सिलेबस है वो टेक्निकल सिलेबस में सभी टॉपिक को कैसे कवर करना है। फॉर एग्जाम्पल अगर Power system है तो Power system में किस टॉपिक को कवर करना है, ठीक है। तो ये सारी चीजें मैं बात करूंगा अगले वीडियो में, ठीक है दोस्तों। Till then keep learning, thank you.